नमस्कार एक बर्फर से आपका स्वागत है बदनास फटा फट कुकिंग शो में आज हम लोग बनाने जाने हैं ग्रीन चिला इससे हम मतर के साथ बनाएंगे चलिए आईए इसकी तयारी करते हैं ग्रीन चिला बनाने के लिए हमने एक बावल में लिया है दही तू टेबल स्पून है है थोड़ा सब मिर्चा पावडर तन्या पावडर इसे मिक्स करना है और इसमें हमने लिया है सूजी है इसमें थोड़ा पानी डालेंगे थोड़ा सब पानी डालेंगे इसमें इसे हम लोग 10 मिनिट सेट होने के लिए छोड़ देंगे हमने यह पड़ लिया है यह बॉल मटर है इसे हम एक मिक्सी जार में ढालना है वन टी स्पून अधरक का पैस्ट वन टी स्पून लासन का पैस्ट इसे मिक्सी में ग्राइंड कर लेते हैं तेन मिनिट सो चुके हैं इसे थोड़ा सा में और पतला करना है चिला बनाना है इसलिए इसका थोड़ा सा पतला पैस्ट रहेगा इसमें मटर पिसा है उसको इसमें मिक्स कर देंगे इसमें मिक्स कर लेंगे करना पैसे इसमें मिक्सकाय पीज़ा उसके स्प्राइब बडार कर देंगे इसके उपठ़ा सा ओयल डालते हैं इसे हम बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाना है और करीब करीब इसको फाइब मिनिट्स के लिए छोड़ देना है यह देखे साइड से हमारा इस तरह से हो रहा है तो अब इसे पलटते हैं इसका बहुत ही सुंदर कलर आया है अब दूसरे तरफ से इसे सेखते है इसके चारो तरफ वन टी स्पून वेज़िटेबल ओयल डालते हैं यह चिला बन गया है आए इसे सर्फ करते हैं यह हमारा चिला बन करके रेडी है यह ग्रीन चिला बनाना बहुत ही आसान है इसे इवनिंग स्नैक्स में चाय के साथ ले यह बहुत ही टेस्टी लगता है और अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को जरूर लाइक और सब्स्ट्राइब करें फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में नए रेसिपी के साथ